नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel dog lovers पर। तो आज हम आपको बताने वाले हैं कि dog ko ghar k khane se mota kaise kar सकते हैं। आपको अपने डॉग के लिए कोई वेट गेनर लाने की आवश्यकता नहीं है, आपको अपने डॉग के लिए कोई दवाइयाँ लाने की आवश्यकता नहीं है, आप केवल घर के खाने से ही अपने dog को मोटा कर सकते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले please hmare channel ko subscribe kr dijiye और बेल आइकन बटन दबाना ना भूलें ताकि आपको हर वीडियो की नोटिफिकेशन मिलते रहे। तो दोस्तों, क्या आप लोग भी चाहते हो कि आपका डॉग बड़ा ही हेल्दी दिखे? जब आप अपने डॉग को कहीं वॉक पर ले जाते हो तो सभी लोग आपके डॉग को देखते ही रह जाए। यदि आप ऐसा चाहते हो तो वीडियो में एंड तक बने रहे और वीडियो को बीच में स्किप ना करें ताकि आपको हर बात अच्छे से समझ आ जाए। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, अगर आपका डॉग दुबला पतला है तो सबसे पहले आपको अपने डॉग की डिवॉर्मिंग करानी चाहिए, क्योंकि जब तक डॉग के पेट के कीड़े नहीं मरेंगे तो आपके डॉग को खाया पिया नहीं लगेगा, आपका Dog Mota नहीं हो पाएगा। तो दोस्तों, आप अपने डॉग की डिवॉर्मिंग डॉक्टर के सलाह के अनुसार ही कीजिए। तो अब बात करते हैं कि dog को मोटा करने के लिए उसे क्या खिलाना चाहिए। दोस्तों, आपको अपने घर में आसानी से चावल मिल जाते हैं। हमें चावलों को पानी में उबालना है और ना ही उसमें कोई मीठा ऐड करना है, ना ही उसमें कोई किसी प्रकार का नमक ऐड करना है। हमें साधारण चावल ही उबालने हैं। चावलों को उबालने के बाद हमें उसे ठंडा करने के लिए रख देना है। ठंडा होने के बाद हमें डॉग के बाउल में चावलों को डाल देना है और डॉग को खिला देना है। अगर आप चावल के साथ थोड़ी सी दही भी ऐड कर सकते हो तो आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा, क्योंकि दही डॉग में कैल्शियम की मात्रा भी पूरी करती है और दही डॉग के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद होती है। और अगर आप दही के पैकेट बाहर से लाने की बजाय घर के दूध से दही जमाकर अपने डॉग को खिलाएंगे तो आपको अपने डॉग में और भी अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। और इससे अलग dog को मोटा करने के लिए हमारे पास एक और घरेलू उपाय है। दोस्तों, हमारे घर में आलू आसानी से मिल जाता है। हमें डॉग को आलू भी इसी तरह देना है। पहले हमें आलू को पानी में उबालना है, फिर उसे ठंडा करके और अच्छे से फोड़कर उसमें दही मिलाकर अपने डॉग को खिलाना चाहिए, जिससे आपके डॉग की बहुत अच्छे से ग्रोथ होगी। हम आलू को चावल के साथ ऐड कर कर भी डॉग को खिला सकते हैं और साथ ही साथ हमें अपने डॉग को किसी भी कंपनी का लीवर टॉनिक ज़रूर देना चाहिए, जिससे हमारे डॉग की भूख बढ़ने लगेगी और उसे खाया पिया भी पचने लगेगा। डॉग के लिए लीवर टॉनिक बहुत ज़रूरी होता है, इससे आपका डॉग बहुत अच्छे से ग्रोथ करने लगेगा। वीडियो को एंड तक देखने के लिए धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक करें, कमेंट करें और शेयर करें। ऐसी ही डॉग रिलेटेड वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल डॉग लवर्स पर बने रहे।